तो आज की ये वीडियो काफ़ी डिमांडेबल वीडियो है क्योंकि आ, कुछ टाइम पहले बाइनेंस के P2P के ऊपर मैंने वीडियो बनाया था। मैं आपको बता दूं, ये YouTube channel Binance में P2P हो रहे स्कैम के बारे में सबसे पहले इसने बताया था किस तरह से स्कैम हो रहे हैं, लोग स्कैम के शिकार हो रहे हैं। जब आप यूएसडीटी बाय करते हो तो उतना प्रॉब्लम तो नहीं होता है जब Binance P2P को यूज करते हो, लेकिन जब आप Binance P2P में आ, सेल करते हो क्रिप्टो को, यूएसडीटी को, तो वहाँ पे प्रॉब्लम होती है। जैसे ही आपके अकाउंट में पैसे आते हैं, आपके अकाउंट वहाँ पे फ्रीज होने के चांसेस होते हैं। तो काफ़ी लोगों ने पूछा था कि बाइनेंस में P2P में यूएसडीटी कैसे सेल करते हैं, तो मैं आपके लिए एक ऐसे एप्लीकेशन लेकर आया हूं जहां पे आप इजीली यूएसडीटी को सेल कर सकते हो। इसमें मैंने ऑलरेडी बताया है कि किस तरह से आपको बाय करना है, लेकिन बहुत सारे लोगों ने पूछा था कि किस तरह से हमें यहाँ पर सेल करना है यूएसडीटी को, तो आज मैं इसी टॉपिक के ऊपर बात करूँगा। तो आपने हमारी इस वीडियो को ज़रूर देखा होगा जहां पे मैंने आपको बताया कि काफ़ी सारे लोग यहां पे लॉस कर रहे हैं, क्योंकि जब भी वो यूएसडीटी को सेल करते हैं तो जो बायर्स होते हैं यूएसडीटी बायर्स, वो कंप्लेन कर देते हैं, जिस कारण से उसका अकाउंट फ्रीज हो जाता है। आप इस वीडियो का कमेंट को पढ़ सकते हो, आपको मालूम चलेगा कि काफ़ी सारे लोग जब यूएसडीटी सेल करते हैं Binance P2P में तो उसे काफ़ी सारी प्रॉब्लम आती है। तो इसके लिए मैं लेकर आया हूं ONRAMP MONEY में, जहां पे आप इजीली यूएसडीटी सेल कर सकते हो। इसकी पूरी प्रोसेस हम यहां पर बात करेंगे, तो मैं अक्सर वीडियो को आप पूरा देखो। और डिस्क्रिप्शन पे आपको टेलीग्राम की लिंक भी होगी, जहां पे मार्केट का अपडेट हो, कॉल्स हो, मैं शेयर करता हूं। तो मैं अक्सर आपने टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लिया हूँ। और YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए बढ़ते हैं वीडियो के टॉपिक पे। तो ये दोस्तों, मैंने यहाँ पर ऑन रैम्प का जो एप्लीकेशन है मैंने प्ले स्टोर से इंस्टॉल किया है। ये आपको प्ले स्टोर में या फिर डिस्क्रिप्शन पे आपको एक लिंक भी मिलेगी, उस लिंक पे क्लिक करके आप उसे इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद आपको इस थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन करना है। तो लॉगिन करने के लिए आप अपना नंबर यहाँ पे डाल दें। तो नंबर डालने के बाद आपको एक ओटीपी आएगी, उस ओटीपी को यहाँ पे आपको डाल देना है। तो बाय ओटीपी के थ्रू आप यहाँ पे डिपॉजिट कर लेते हो। इसके बाद कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस यहाँ पे दिखेगा। कंप्लीट केवाईसी का एक ऑप्शन है। सिंपल सबसे पहले आपको अपनी केवाईसी को कंप्लीट करना है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कंप्लीट केवाईसी पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद बेसिक वगैरह पूछा जाएगा। स्टार्ट केवाईसी का ऑप्शन है, तो स्टार्ट केवाईसी पे आपको यहाँ पर फिर क्लिक कर लेनी है। तो केवाईसी का जो प्रोसेस है वो डिजिटल प्रोसेस है, तो बहुत ईजिली वे पे आपकी हो जाती है। स्टार्ट वेरिफिकेशन पे आपको क्लिक करना है। आधार कार्ड का नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। इसके बाद पैन कार्ड का डिटेल्स यहाँ पे पूछा जाएगा, तो पैन कार्ड आपको यहाँ पे डाल देनी है। तो पेन देने के बाद फिर कुछ इस तरह का आपको इन्फॉर्मेशन शो करेगी। फिर से आपको ये आधार कार्ड नंबर डालने को आपको बोला जाएगा।
तो यहाँ पे मैंने फिर से अपना आधार कार्ड का नंबर दे दिया, पे ये जो कैप्चा होती है वो मैंने यहाँ पे डाल दिया। नेक्स्ट का ऑप्शन पे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। तो जिस नंबर से आपका आधार कार्ड रजिस्टर है उस पर एक ओटीपी जाएगी, ओटीपी डालोगे आपका यहाँ पे केवाईसी जो है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद अगर आपके पास डिजी लॉकर का अकाउंट नहीं है तो आपको एक डिजी लॉकर अकाउंट भी यहाँ पे क्रिएट हो जाता है, और अगर है तो वो सिक्योरिटी पिन आपको यहाँ पे डाल देनी है, आपकी केवाईसी यहाँ पे कंप्लीट होती है। तो केवाईसी हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। कंप्लीट वीडियो केवाईसी का ऑप्शन है, तो कंप्लीट वीडियो केवाईसी मैंने यहाँ पे नहीं किया है, आप चाहो तो कर सकते हो। इससे क्या होगा कि आपको डेली का 10 लाख तक का आप बाई सेल यहाँ पे कर पाओगे। फिलहाल हम समझते हैं कि आपको यूएसडीटी सेल कैसे करनी है। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपल फिर से इसमें आपको क्लिक करना है। सेल का ऑप्शन है, सेल के ऑप्शन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद कितना यूएसडीटी आपको सेल करना है वो आपको डाल देना है। सपोज मैं यहाँ पे बारह डॉलर यहाँ पे सेल करना चाहता हूँ, तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो हो रहा है। प्रोसीड के इस ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। जीरो यूएसडीटी फीस है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आप इजीली यहाँ पे यूएसडीटी अपना सेल कर सकते हो बिना किसी डाउट के। तो प्रोसीड के इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पर फिर क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपने बैंक अकाउंट को ऐड करने को बोला जाएगा। जाहिर सी बात है कि आपको अगर पेमेंट चाहिए तो ऐड बैंक अकाउंट क्लिक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप अपना बैंक अकाउंट ऐड कर दें। तो आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड कर देना है यहाँ पर, जिस तरह से मैंने यहाँ पर किया है। तो ऐड बैंक अकाउंट में मैंने क्लिक किया है, सबमिट पे मैंने यहाँ पर क्लिक किया है। Congrats bank account added successfully, तो बैंक अकाउंट ऐड यहाँ पे हमारा हो चुका है। अब क्या करना है, अपने बैंक को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। सिंपल मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया। प्रोसीड के इस ऑप्शन पे मुझे यहाँ पर क्लिक करना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप अपने वॉलेट से यहाँ पर यूएसडीटी को सेल करना चाहते हो या बाइनेंस से। तो आप यहाँ पे मेटामास्क के ट्रस्ट वॉलेट जो होती है इसके थ्रू भी आप अपने यूएसडीटी को सेल कर सकते हो। हालांकि मुझे बाइनेंस के थ्रू यहाँ पे करना है, तो बाइनेंस का इस ऑप्शन पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। कंटिन्यू के इस ऑप्शन पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर एक नोटिस यहाँ पे दी जा रही है, send only using Binance not other exchange. तो किसी और एक्सचेंज से एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश ना करें, सिर्फ बाइनेंस से ही आपको यहाँ पे सेल करना है। ओके गॉट इट के ऑप्शन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे टोटल जो रिसीव होगा वो एक हज़ार चौवन रुपये आपको रिसीव होगा बारह डॉलर के बदले। बैंक अकाउंट आपका ये है और फीस यहाँ पर ये कुछ कट रही है। कंफर्म के इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पर फिर क्लिक करना है। इसके बाद कुछ इन्फॉर्मेशन दी जा रही है, आप यहाँ पे देख सकते हो कि अगर आप टेन डॉलर यहाँ पे डिपॉजिट कर रहे हो, सपोज करो कि टेन डॉलर आपको यहाँ पर सेल करना है, तो जो फीस होती है उस फीस को इंक्लूड करके आपको सेल करना है। तो वो आगे मैं आपको बताऊंगा, आप इस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हो। ओके गॉट इट पे आपको क्लिक करना है। बारह डॉलर है यहाँ पर और ये बैप ट्वेंटी का यहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है। सिंपल मैं यहाँ पर इसे क्लिक कर रहा हूँ, बैप ट्वेंटी में आपको सेल करना है। अब मैं अपने बाइनेंस के वॉलेट पे यहाँ पर जाता हूँ।
तो यहाँ पे मैं बाइनेंस के वॉलेट पे आ चुका हूँ। Let's see कि मेरे पास कितना फंड है और इस फंड को मैं यहाँ पर सेल करना चाहूँगा। तो यूएसडीटी मैं ढूंढ रहा हूँ कितना यूएसडीटी है मेरे पास, तो पंद्रह डॉलर है मेरे पास। सिंपल मैंने यहाँ पर क्लिक किया है, विड्रॉल के इस ऑप्शन पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। सेंड विया क्रिप्टो नेटवर्क पे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, गॉट it पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। अब जो मैंने आपको बताया था वो चीज़ आपको यहाँ पर समझनी है। आप देख सकते हो कि 0.29 फीस यहाँ पे कटेगी और 11.71 डॉलर जाएगी, लेकिन आपको 12 डॉलर ही परफेक्ट यहाँ पर भेजने हैं। तो जो फीस होती है ना, वो फीस को आपको पूरा यहाँ पे डाल देना है। अब आप देख सकते हो फीस आपने यहाँ पे डाल दिया तो 12 डॉलर करेक्टली उस एड्रेस पे पहुँच जाएगी जिस एड्रेस को आपने यहाँ पे कॉपी किया है। मैंने यहाँ पे एड्रेस को यहाँ पे डाल दिया। बैप ट्वेंटी का नेटवर्क मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया है, जो आप यहाँ पे देख सकते हो बारह डॉलर है। अब मैं इसे यहाँ से विड्रॉल करता हूँ, तो सिंपल विड्रॉल का ऑप्शन पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, कंफर्म के ऑप्शन पे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। तो बारह डॉलर हमारा विड्रॉल हो चुका है, जो आप यहाँ पे देख सकते हो। अब हम अपने ऑन रैम्प के एप्लीकेशन पे अगेन जाएंगे। इसके बाद I have इस पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे I have send का ऑप्शन में क्लिक करूँगा, अगर आपने सेंड कर दिया होगा। अब मैं यहाँ पर इसे क्लिक कर रहा हूँ। ट्रांजैक्शन आईडी डालने को बोला जा रहा है, तो वो मैं कैसे मालूम करूँगा? सिंपल व्यू हिस्ट्री पे मैं यहाँ पे जाऊँगा बाइनेंस के। इसके बाद जो बारह डॉलर मैंने पे किया है, सिंपल इस पे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। ये इसका ट्रांजैक्शन आईडी है जो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये बारह डिजिट का एक ट्रांजैक्शन आईडी है। इस सिंपल इसे मैंने यहाँ पर कॉपी करके यहाँ पेस्ट किया है। अब तो ये मैंने डाल दिया है। क्लेम के ऑप्शन पे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। अब जैसे ही जो पेमेंट है कंफर्म होगी तो यूएसडीटी आपके वॉलेट में आ जाएगी, आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगी। तो देख सकते हो एक हज़ार चौवन रुपये मेरे पास यहाँ पे आ चुके हैं। तो काफ़ी ईजिली वे पे आप अपने बैंक अकाउंट में पेमेंट ले सकते हो। यहाँ पर भी सक्सेस बताया जा रहा है। तो ईजिली वे पे मैंने यहाँ पर सेल कर दिया है। तो इस तरह से ऑन रैम्प को यूज कर सकते हो आप अपने यूएसडीटी को सेल करने के लिए। साथ में आपको किसी तरह का इशू होता है तो आप इसके कस्टमर सपोर्ट में क्लिक करके सारी डिटेल्स आप यहाँ पे ले सकते हो। काफ़ी इजी वे पे आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी उसे यहाँ पे सॉर्ट आउट कर दिया जाएगा। तो ये एप्लीकेशन मुझे काफ़ी अच्छा लगा है यूज करने के लिए, आप भी चाहो तो यूज कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।